दोस्तों उदाहरण के साथ समझते हैं। मान के चलते कोई व्यक्ति आज अभिकर्ता बनता है और वो M D R T complete कर देता है पहले साल ही, या क्योंकि आप देखेंगे जितने भी हमारे ट्रेनर और मोटिवेटर हैं उन सबकी कवायद लगी पड़ी है लोगों को एम डी आर टी और सी ओ टी टी ओ टी बनाने में। कोई साठ दिन में सी ओ टी बनाता है, कोई साठ दिन में एम डी आर टी बनाता है, कोई तीस दिन में एम डी आर टी बनाता है, कोई एक महीने में बनाता है। हम लेके चलते हैं कि इस व्यक्ति ने एजेंसी ली जनवरी दो हज़ार तेईस के अंदर और दिसंबर दो हज़ार तेईस तक उन्होंने अपनी एम डी आर टी कंप्लीट कर दी, यानी कि एक साल में ही तीस से बत्तीस लाख का बिजनेस उन्होंने कंप्लीट कर दिया और वो एम डी आर टी बन गए। अब दोस्तों भगवान न करे उनके साथ अगले साल कोई दुर्घटना घटी इस अभिकर्ता के साथ और वो दुनिया को अलविदा कह के चले गए। तो दोस्तों आप देखेंगे तीस से बत्तीस लाख का बिजनेस किया हुआ है। तो आपको मुझे कमेंट में ये बताना है कि क्या उनके रिन्यूअल कमीशन उनके नॉमिनी को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, चाहे वो उनकी वाइफ हो, चाहे उनके बच्चे हों, चाहे उनके सिस्टर हो, चाहे उनके मम्मी या पापा हो, कोई भी नॉमिनी जो होगा, क्या उनको इस केस में उनके नॉमिनी को जो कमीशन है उसको मिलेगा कि नहीं मिलेगा। दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Fintech Swami में। दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों वीडियो जो है आज हमारी L I C agent के ऊपर है, क्योंकि L I C एजेंटों के काफ़ी सारे सवाल हैं दोस्तों यहाँ पे, और इस वीडियो में उसके बारे में चर्चा करेंगे। बहुत सारे मिथ हैं, उसको भी हम दूर करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों अक्सर हम लोग जब भी मार्केट में जाते हैं, लोगों को जो हम जानकारी देते हैं, जो हम उनके साथ जो अपनी नॉलेज शेयर करते हैं, वो यही बताते हैं कि सर आज की डेट में समय का कुछ नहीं पता, अगले पल का कुछ नहीं पता, तो आप अपना प्रोटेक्शन प्लान ले लीजिए, आप अपना लाइफ इंश्योरेंस करा लीजिए, आप अपना हेल्थ इंश्योरेंस करा लीजिए, अगर आपकी दुकान है तो दुकान का इंश्योरेंस करा लीजिए, आपका घर है तो घर का इंश्योरेंस करा लीजिए, अगर आपके पास गाड़ी है तो गाड़ी का इंश्योरेंस करा लीजिए। मतलब हर चीज़ का आप इंश्योरेंस करा के रखिए ताकि अगर आपका प्रोटेक्शन रहेगा तो कल को कोई भी ऐसी घटना घटती है तो आप कहीं ना कहीं पे थोड़े से कॉन्फिडेंस फील करेंगे कि मैं कहीं ना कहीं पे बच पाया इन सब प्लानिंग की वजह से, जिसको हम financial planning का पार्ट भी कहते हैं और इंश्योरेंस प्रोटेक्शन प्लान भी कहते हैं। तो मतलब दोस्तों आप देखेंगे हमारा ये रोल है, बेसिक रोल है कि हम समाज में जाकर के लोगों को जागरूक करते हैं और लोगों को बताते हैं कि आने वाली समस्याओं से बचने के लिए, आने वाली समस्याओं से अपने आप को कम नुकसान होने के लिए हम इंश्योरेंस प्लान उनको रिकमेंड करते हैं। और हमारी बात को सुनते हुए, हमारी बात को समझते हुए और वो इस चीज़ को जानते हुए क्लाइंट कि अगले पल का कुछ नहीं पता, और वो इस चीज़ को समझ करके हमसे इंश्योरेंस प्लान लेते हैं और कहीं ना कहीं पे अपने आप को सिक्योर करते हैं, अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं इस प्लान के माध्यम से, चाहे वो हेल्थ इंश्योरेंस हो, चाहे वो लाइफ इंश्योरेंस हो, चाहे वो गाड़ी या घर का इंश्योरेंस हो। दोस्तों ये उनको भी पता है कि अगले पल क्या होगा नहीं पता, ये हमको भी पता अगले पल क्या होगा नहीं पता, लेकिन दोस्तों हम समाज में घूम घूम करके लोगों को जागरूक कर रहे हैं, उनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, उनको हम सुरक्षा दे रहे हैं किसी न किसी माध्यम से। यहाँ तक कि हम उनके पेंशन प्लान की भी बात करते हैं कि सर आने वाले वक्त में नहीं पता कि क्योंकि सरकारी नौकरियाँ रही नहीं है, पेंशन वाली चीज़ें रही नहीं हैं, तो कहीं ना कहीं पर आपको पेंशन की ज़रूरत पड़ेगी। रिटायरमेंट सोल्यूशन करा लीजिए हमसे आप, ताकि आप जब बुजुर्ग होंगे तो उस समय आपको किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना होगा। और हम बहुत अच्छे से उनको समझा के आते हैं और हमारी हमारे समझ के अनुसार और समाज को देखते हुए वो व्यक्ति जो इस चीज़ को समझते हैं, इस प्रॉब्लम को सोल्यूशन के लिए हमसे पेंशन प्लान भी ले लेते हैं, जिनको हम एन्युटी प्लान भी कहते हैं। तो मतलब अगर हम देखें कहीं ना कहीं पे हम सक्षम हैं आ, किसी को भी समझाने में, और हमारी बात को समझ करके वो व्यक्ति हमसे प्लान लेते हैं और अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं, अपने आप को रिटायरमेंट के लिए भी सोल्यूशन कर लेते हैं, अपने चाइल्ड के एजुकेशन की प्लानिंग कर लेते हैं, मतलब सब कुछ कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों कभी आपने सोचा है, दोस्तों ये एडवाइज़र के नाते मैं बात करूँ क्योंकि ये वीडियो मैंने स्पेशली हम जैसे लोगों के लिए बनाई है ताकि हम अपनी जो प्रॉब्लम्स हैं, अपनी जो कुछ मिथ हैं उसको भी दूर कर सकें। क्योंकि हम लोगों के सवालों के तो खूब जवाब देते हैं लेकिन अपने आप से सवाल नहीं पूछते दोस्तों। तो ये वीडियो उसके लिए है दोस्तों। तो दोस्तों कभी आपने सोचा कि ये जितनी भी घटनाएं हम बताते हैं लोगों को जा करके, ये क्या हमारे साथ नहीं हो सकती? क्या दोस्तों हमारे साथ नहीं हो सकती? हमें पता है हमारे साथ अगले पल क्या होने वाला है? दोस्तों नहीं पता है। जैसे उनको नहीं पता है, हमको भी नहीं पता है कि अगले पल क्या होने वाला है। लेकिन कभी आपने सोचा है क्या आपने अपना प्रोटेक्शन प्लान ले रखा है? कल को अगर आपको कुछ हो गया तो आपकी फैमिली का क्या होगा? क्या आपने अपना सफिशिएंट इंश्योरेंस प्लान ले रखा है? क्या आपने अपना हेल्थ इंश्योरेंस करा रखा है? आपकी फैमिली के अनुसार, अपने फैमिली के साइज़ के अनुसार आपने अपना इंश्योरेंस ले रखा है? आपने अपनी इनकम के अनुसार अपना इंश्योरेंस ले रखा है? दोस्तों अगर नहीं ले रखा है और ले रखा है तो दोनों केस में चिंतन की ज़रूरत है दोस्तों। अगर ले रखा है तो आपने ये चिंतन करना है, ये उसमें जांचना है, ये एनालाइज करना है कि आपने कितने का ले रखा है और आपकी कितनी रिक्वायरमेंट है। और अगर नहीं ले रखा तो दोस्तों ये बहुत चिंता का विषय है, आपको इसी इस पे आज ही और अभी गौर करना पड़ेगा, अपने आप को समय देना पड़ेगा, अपने चिंतन करना पड़ेगा कि आपने ऐसा क्यों गलती कर रखी, क्योंकि हम दुनिया के लिए एक बहुत बड़ी मिसाल है और हम लोगों को प्रोटेक्ट करते हैं, समाज को जोड़ कर रखते हैं, और हमने अगर ऐसी गलती कर दी तो कल को हमारे परिवार का क्या होगा दोस्तों, और हमारा परिवार कल को हमें कहीं पर भी माफ़ नहीं करेगा। अगर दोस्तों हमसे गलती होगी तो हम ऊपर जब दुनिया को अलविदा कह के चले जाएंगे तो हमें भगवान भी माफ़ नहीं करेगा कि तुम जिस प्रोफेशन में थे, जिसमें तुम्हारा ये काम ही यही था और तुमने दुनिया को जागरूक किया, दुनिया को प्रोटेक्ट किया और आप अपने आप को प्रोटेक्ट नहीं कर पाए, अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट नहीं कर पाए। तो दोस्तों कहीं ना कहीं पे ये चिंता का विषय है और चिंतन का विषय है, तो इसको ज़रूर करें और अपने आप को आंकें, अपने आप को समझें और बैठें अपने परिवार के साथ और इसको एनालाइज करके जो भी इसका रास्ता निकलता है कि कितने का लाइफ इंश्योरेंस लेना है, कितने का हेल्थ इंश्योरेंस लेना है और क्या रिटायरमेंट सोल्यूशन किया रखी है, उसके बारे में भी ज़रूर विचार करें। दोस्तों मेरी बातें आपको बड़ी अजीब सी लग रही होंगी क्योंकि ये सारी बातें आप अच्छे से जानते हैं और ये आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी में लोगों से करते हैं। तो मैं ये बातें आपसे क्यों कह रहा हूँ दोस्तों? मैं आपसे बातें क्यों ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं अक्सर काफ़ी सारे एडवाइज़र के संपर्क में रहता हूँ और काफ़ी सारे लोगों के कॉल भी अटेंड करता हूँ। तो दोस्तों ये सवाल देखने को आता है कि एडवाइज़र से जब हम पूछते हैं कि क्या तुम्हारा कितने का इंश्योरेंस है, तो उसके पास ना के बराबर इंश्योरेंस मिलता है, उसके पास उसके पास ना के बराबर हेल्थ इंश्योरेंस मिलता है। और पेंशन की बात करें तो वो कहता है कि भैया मैं तो जो काम कर रहा हूँ इसी में मेरी पेंशन है। क्योंकि आपने सुना होगा दोस्तों कि जब आपने एल I C की एजेंसी ली होगी तो आपके जो Development Officer है उन्होंने आपको कहा होगा कि ये हिंदुस्तान की पहली ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे आप जो भी काम करते हैं कल को आपके ना रहने पे आपका जो कमीशन है वो आपके नॉमिनी को मिलता है। दोस्तों अगर आपने सुना है तो इस कमेंट बॉक्स में यस ज़रूर लिखें और अपना भी जो जानकारी है इसको साझा करें ताकि औरों को भी पता चल सके कि आपने सुना है कि नहीं सुना है और ऐसा है कि नहीं है, ये भी ज़रूर लिखें। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपने सुना है तो दोस्तों मैं बता दूं ऐसा बिल्कुल नहीं है। और मैं जो भी बात करता हूं दोस्तों प्रमाण के साथ बात करता हूं। पहले मैं उसकी स्टडी करता हूं, रिसर्च करता हूं, उसके बाद मैं एविडेंस कलेक्ट करता हूं, उसके बाद मैं सारी बातें करता हूं, क्योंकि मुझे पता है मेरे चैनल को देखने वाले लोग जो हैं वो ज़्यादातर इंश्योरेंस एडवाइज़र हैं और अगर इंश्योरेंस एडवाइज़र को गलत जानकारी मिलेगी तो समाज में भी गलत जानकारी फैलेगी। तो इसलिए मेरी कोशिश है कि पहले मैं इन्फॉर्मेशन को इकट्ठा करूं, उनको रिसर्च करूं, उसके बाद मैं एविडेंस कलेक्ट करूं, उसके बाद मैं आपके पास वीडियो के माध्यम से आऊं ताकि आपका कॉन्फिडेंस जो है वो दुरुस्त हो सके और आप जो भी नॉलेज आगे लेके फॉरवर्ड करें तो वो बिल्कुल सही नॉलेज हो, क्योंकि आप सही नॉलेज फॉरवर्ड करेंगे तो हमारा समाज भी उसी हिसाब से बढ़ेगा, उसी हिसाब से उसकी ग्रोथ होगी, उसी हिसाब से हमारी कंट्री की डेवलपमेंट होगी। तो ये बहुत ज़रूरी है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को हिट जरूर कर लें, क्योंकि दोस्तों तमाम तरीके की जानकारी जो होती है इंश्योरेंस जगत से वो सब इस चैनल पर आपको मिलेंगी। और खास करके L I C adviser की अगर हम बात करें तो दोस्तों आप क्लब मेंबर कैसे बनते हैं, आपका मिनिमम बिजनेस गारंटी क्या होती है, आपकी एजेंसी कब टर्मिनेट होती है, आपको क्लब मेंबर के क्या बेनिफिट्स होते हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन ये मेरे चैनल पर ऑलरेडी अवेलेबल है। आप इसके लिए जाएंगे मेरे प्लेलिस्ट पे तो वहाँ पे मैंने L I C agent video के नाम से एक प्लेलिस्ट बना रखे हैं जहाँ पे तमाम तरीके की जानकारी की वीडियो वहाँ पे अपलोडेड है। तो अगर आप इसको जाके देखेंगे तो आपका काफ़ी समय भी बचेगा और आपकी नॉलेज जब अपग्रेड हो जाएगी तो आपका जो फोकस है वो सिर्फ काम पे रहेगा। तो काफ़ी सारे जो सवाल हैं आप सवाल हैं वो उनका जवाब आपको उन वीडियो के माध्यम से मिल जाएगा, तो आप जाके ज़रूर देखेंगे। और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया दोस्तों और बेल आइकन को हिट कर लिया तो उसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। तो दोस्तों हम वीडियो में आगे चलते हैं। अब हम बात करते हैं कि जैसे मैंने आपसे पूछा कि क्या आपने सुना था या आपने आपके डी ओ ने कहा था कि जब आपने एजेंसी ली थी कि जब आपके साथ ऐसी कोई घटना घटेगी, अगर आपके काम जो आपने किया हुआ है उसका जो रिन्यूअल कमीशन है वो आपके नॉमिनी को मिलेगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं एक एग्जाम्पल के साथ, आप मुझे अपने कमेंट में बनाएंगे इसका आंसर कि आप कितनी जानकारी रखते हैं इस चीज़ को लेकर के। दोस्तों उदाहरण के साथ समझते हैं, मान के चलते कोई व्यक्ति आज अभिकर्ता बनता है और वो M D R T complete कर देता है पहले साल ही, या क्योंकि आप देखेंगे जितने भी हमारे ट्रेनर और मोटिवेटर हैं उन सबकी कवायद लगी पड़ी है लोगों को एम डी आर टी और सी ओ टी टी ओ टी बनाने में। कोई साठ दिन में सी ओ टी बनाता है, कोई साठ दिन में एम डी आर टी बनाता है, कोई तीस दिन में एम डी आर टी बनाता है, कोई एक महीने में बनाता है। हम लेके चलते हैं कि इस व्यक्ति ने एजेंसी ली जनवरी दो हज़ार तेईस के अंदर और दिसंबर दो हज़ार तेईस तक उन्होंने अपनी एम डी आर टी कंप्लीट कर दी, यानी कि एक साल में ही तीस से बत्तीस लाख का बिजनेस उन्होंने कंप्लीट कर दिया और वो एम डी आर टी बन गए। अब दोस्तों भगवान न करे उनके साथ अगले साल कोई दुर्घटना घटी इस अभिकर्ता के साथ और वो दुनिया को अलविदा कह के चले गए। तो दोस्तों आप देखेंगे तीस से बत्तीस लाख का बिजनेस किया हुआ है। तो आपको मुझे कमेंट में ये बताना है कि क्या उनके रिन्यूअल कमीशन उनके नॉमिनी को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, चाहे वो उनकी वाइफ हो, चाहे उनके बच्चे हों, चाहे उनके सिस्टर हो, चाहे उनके मम्मी या पापा हो, कोई भी नॉमिनी जो होगा, क्या उनको इस केस में उनके नॉमिनी को जो कमीशन है उसको मिलेगा कि नहीं मिलेगा। ये जो जानकारी दोस्तों आपने कमेंट के माध्यम से देनी ताकि सभी लोगों को ये जानकारी साझा हो सके और सब लोग भी अपने आप को अपडेट कर सके। तो दोस्तों आपको बता दूं, यहाँ पे एक रुपये का भी रिन्यूअल कमीशन उसके नॉमिनी को नहीं मिलने वाला है। ये मैं दोस्तों प्रूफ के साथ आपको दिखाऊंगा, लेकिन मैं अभी बता रहा हूँ आपको एक रुपये का भी कमीशन यहाँ पे नहीं मिलने वाला है उसके नॉमिनी को, चाहे वो एम डी I T कर रखा हो उन्होंने, चाहे सी ओ टी कर रखा हो, चाहे उन्होंने टी ओ टी कर रखा हो। अब हम बात करते हैं इन्हीं यही सज्जन एक साल तो कर लिया, अगले साल भी जीवित रहते हैं और उन्होंने अगले साल भी यही काम किया, उन्होंने अपना M D R T complete कर लिया और आ, मतलब साल कंप्लीट नहीं हुआ था, डेढ़ साल कह सकते हैं, मतलब उन्होंने जनवरी टू मार्च में कंप्लीट कर लिया दूसरे साल के, और उनके साथ ये मिसहैपनिंग हुई और वो दुनिया को अलविदा कह के चले गए। तो दोस्तों आपने ये भी इसका भी उत्तर आपने कमेंट बॉक्स में देना है कि क्या आपको लगता है कि यहाँ पे उनके नॉमिनी को रिन्यूअल कमीशन का बेनिफिट मिलेगा कि नहीं मिलेगा उनके जाने के बाद। तो दोस्तों आपको करेक्ट कर दूँ, यहाँ पे भी उनको एक रुपये भी उनके नॉमिनी को नहीं मिलना है। जी दोस्तों, एक रुपया भी उनके नॉमिनी को नहीं मिलना है। ये मैं प्रूफ के साथ अभी आपको दिखाऊंगा और चलते हैं सीधा प्रूफ पे देख लेते हैं। दोस्तों पूरा मैंने एक आ, कह लीजिए रूल्स एंड रेगुलेशन जो है L I C of India का दो हज़ार सत्रह का पूरा रिसर्च करके ढूंढ करके निकाला है और ये मैंने डाउनलोड कर लिया है। मैं इसका स्क्रीनशॉट ही आपको दिखा पाऊंगा क्योंकि पूरी फाइल मैं आपको दिखा नहीं पाऊंगा इस पर वीडियो के माध्यम से, लेकिन मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डालूंगा, आप जाकर इसको डाउनलोड कर लेंगे और इसको अपने पास भी रखेंगे ताकि आपको आगे की जानकारी जो है वो भी इस पर मिल सके और अपडेट रखेंगे अपने आप को। तो ये डाउनलोड कर लेंगे। आप कमेंट में भी बोलेंगे तो मैं आप कमेंट जो भी कोई कमेंट में रिप्लाई करेगा तो मैं वहाँ पे भी इस लिंक को डाल दूंगा, शेयर कर दूंगा, तो वहाँ से भी वो डाउनलोड कर लेंगे। सीधा आपको ये फाइल खुल जाएगी जो मैं स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। और यहाँ पे सबसे खास बात है कि दोस्तों यहाँ पे सिर्फ एजेंट कमीशन के बारे में बात नहीं है, यहाँ पर देखेंगे तो हर चीज़ के बारे में बात है कि application, definition, appointment of agent, उसके बाद eligibility of condition of appointment of agent, उसके बाद आप देखेंगे training, examination, re appointment, agency termination, reinforcement, lapsation, gratuity, bonus commission, commission, renewal commission, सबके ऊपर है। मतलब कि अगर आपने इसको पढ़ लिया, अठारह पेज का है, और ये अगर आपको आपने इसको भी पढ़ लिया तो आपको काफ़ी सारी जानकारी हो जाएगी अपने फील्ड से रिलेटेड। दोस्तों अगर हम एल I C में आए तो हम एज ए करियर लेकर आए हैं, मतलब हम ये चांस के साथ नहीं जुड़े हुए हैं, हम इसमें प्रोफेशनल हैं और हम इसको आगे हम आगे लेके चलना है और इसी से हमें अपना पूरा घर का पालन पोषण करना है, तो हमें जानकारी पूरी होनी चाहिए। तो ये सारी जानकारी इसके अंदर है। तो मैं आपको सिर्फ स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि पूरी फाइल को मूव करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो यहाँ पे देखेंगे सारी चीज़ें कंटेंट में सब चीज़ लिख रखा है। तो यहाँ पे जी जिस जिस टॉपिक पर हम बात कर रहे हैं, यानी रिन्यूअल कमीशन हमारे नॉमिनी को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, उसकी कंडीशन क्या है। तो दोस्तों अगर यहाँ पे जाएंगे तो आप देखेंगे सत्रहवां नंबर जो है या सोलहवां नंबर जो है या पंद्रहवां नंबर जो है या चौदहवां नंबर है या तेरहवां नंबर, तेरहवें नंबर से एजेंट के बारे में बात लिखी गई है। तेरहवें नंबर पर जो टॉपिक है वह टर्मिनेशन ऑफ एजेंसी, चौदहवें नंबर पर रजिस्ट्रेशन और surrender of appointment by an agent, उसके बाद पंद्रहवें नंबर पर termination of agent on account of certain डिस्क्वालिफिकेशन, सोलहवें नंबर पे टर्मिनेशन और suspension of agent for certain lapses, और अठारहवें नंबर पे है सत्रहवें नंबर पे है टर्मिनेशन और suspension of agency by notice, उन्नीसवें number पे है payment of commission on discontinuation of agency. तो हम लेके चलेंगे दोस्तों, इसकी डिटेल आगे चलते हैं। मैंने आपको सीधा मैं उसी पेज पे लेता हूँ, fifty four number, fifty three, fifty four number page पे ये इसके बारे में डिटेल जिक्र किया गया है। तो आप देखेंगे मैं आ गया हूँ फिफ्टी फोर पेज पे आ गया हूँ, फिफ्टी थ्री पे, फिफ्टी थ्री का हाफ है और फिफ्टी फोर का हाफ है। तो यहाँ पे देखेंगे फिफ्टी थ्री पेज पे नाइनटीन नंबर जो टॉपिक था वो है payment of commission on discontinuation of agency. इसमें काफ़ी सारे पैरा लिखे हुए हैं, लेकिन हम जो मेन पैरा है उस पर चल रहे थे, जो हमारे जो हमारे टॉपिक का जो एजेंडा है। इसमें जो पाँचवा पॉइंट है, पाँचवें पॉइंट लिखा हुआ है in the event of the death of the agent while his agency subsist any commission payable to him had been life shall be paid to his nominee. मतलब कहने का मतलब क्या है दोस्तों, मैं हिंदी में इसको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे कॉर्पोरेशन कह रहा है कि कोई भी एजेंट की डेथ हो जाती है तो उसकी एजेंसी कम से कम दो साल चली होनी चाहिए, तो उसका जो कमीशन है उसके नॉमिनी को पेबल हो जाएगा उसका डेथ के बाद। लेकिन इसमें एक कंडीशन और है कि दो साल जो चले होने चाहिए उसकी एजेंसी, उस दो साल में जो एजेंसी के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है, यानी कि बारह लाइफ और एक लाख का प्रीमियम, वो कंप्लीट होना चाहिए दोनों साल, तो जाकर के हम उसको मानेंगे कि ये एलिजिबल है एजेंट, इसकी जो इसका नॉमिनी है एलिजिबल है इसको कमीशन को लेने के लिए। तो यहाँ पे कॉर्पोरेशन लिखा हुआ है कि बारह लाइफ कम से कम इसकी इन्फोर्स होनी चाहिए जब इसकी डेथ हो, और जो प्रीमियम है वो तो बात है ही। तो अगर ये है तो उस एजेंट के जाने के बाद उसके नॉमिनी को कमीशन मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे एक मिथ और है, क्योंकि एल I C के अंदर एक रूल आपने सुना होगा, एल I C जब तक आपके पाँच साल पूरे नहीं हो जाते उसको कंफर्म एजेंट नहीं मानती है, यानी उसको काफ़ी सारे बेनिफिट नहीं मिलते, ना ही क्लब मेंबर का बेनिफिट मिलते हैं और ना ही ये सब बेनिफिट मिलते हैं। लेकिन ये जो रूल बुक है ये एल I C की ही है, तो यहाँ पे एल I C ने इसको क्लियर किया, दो हज़ार सत्रह की ही रूल बुक है, मतलब कि नई रूल बुक है कहेंगे, ये उन्नीस सौ छप्पन या उन्नीस सौ अड़सठ या उन्नीस सौ उनासी की नहीं है, दो हज़ार सत्रह की रूल बुक है। तो यहाँ पर रेगुलेशन में लिखा पड़ा है कि अगर दो साल उसकी एजेंसी चली हुई होती है, बारह इन्फोर्स लाइफ है, तो उसकी जो नॉमिनी है वो एलिजिबल है उसके कमीशन को लेने के लिए। तो दोस्तों ये आपने बिल्कुल ध्यान में रखना है। और अगर आप अगर आप नए एजेंट हैं या पुराने एजेंट हैं तो आपने इसको ध्यान में ज़रूर रखना है दोस्तों कि अगर आप नए एजेंट हैं तो कम से कम इतना काम ज़रूर कर देना है कि कल को कोई ऐसी मिसहैपनिंग हो तो आपके जो नॉमिनी है वो सफ़र ना करें, आपका परिवार सफ़र ना करें, क्योंकि हम इतनी मेहनत करते हैं। दोस्तों एक बात मैं और बता दूँ, मैं उन लोगों के, उन एजेंट भाइयों के बिल्कुल सख्त खिलाफ हूँ जो मतलब इस काम को करने जाते हैं और कहीं ना कहीं पर वो कह लें कह लीजिए कि बार्गेनिंग के कल्चर में आए थे कि ये सर कमीशन क्या दे दोगे, ऑफर क्या दे दोगे, प्रीमियम क्या ले लोगे, मतलब ये सेल परचेस में लग जाते हैं। दोस्तों आप इतनी मेहनत करते हैं, आपको कॉर्पोरेशन तभी पैसा देने वाला है जब आप कोई बिजनेस करने वाले हैं। अगर आपने एक रुपये का भी बिजनेस नहीं किया तो आपको एक रुपये भी नहीं मिलने वाले हैं। तो दोस्तों कभी भी आपने इस चीज़ को प्रमोट नहीं करना और ये कहीं ना कहीं पर गैर कानूनी है। इंश्योरेंस एक्ट के अंदर भी इसका जिक्र किया गया है कि कमीशन देना और लेना दोनों गैर कानूनी है। तो आपने इस इस प्रैक्टिस को आगे नहीं बढ़ाना है, क्योंकि इससे कहीं ना कहीं पे समाज में बड़ी दिक्कतें आती हैं और नए जो एजेंट भाई बहन हैं उनकी भी चीज़ें ख़राब होती हैं, क्योंकि यहाँ पे पढ़े लिखे लोगों की जमात आ रही है आज की डेट में, एजुकेटेड लोग इंश्योरेंस इंडस्ट्री में जुड़ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं पे ये प्रोफेशन गलत हो जाता है। ये अनएथिकल प्रैक्टिस है, इसको कभी ना करें। कोशिश करें आप अपने तरीके से चीज़ों को समझाएं और आप जो मेहनत कर रहे हैं वो ईमानदारी से करें, तो आपको कहीं ना कहीं पर काम ज़रूर मिलेगा। दोस्तों दोस्तों ये जो इन्फॉर्मेशन थी यहीं तक थी, क्योंकि काफ़ी सारे एजेंट भाइयों के सवाल थे कि और काफ़ी सारे एजेंट भाइयों के मतलब ये एक डाउट भी था कि पता नहीं ये होता भी है कि नहीं होता है। और दोस्तों एक और अपडेट इसमें दे दूं कि ये जो कमीशन की जो हम बात कर रहे हैं आफ्टर डेथ ऑफ एजेंट, तो ये काफ़ी सारी कंपनियों ने भी इसको अडॉप्ट करने की कोशिश की है अभी, लेकिन डिक्लेरेशन नहीं है। जैसे H D F C Ergo की बात करूँ तो शायद उन्होंने इसकी शुरुआत की है कि हमारे जो एजेंट हैं उनके साथ अगर कल को ऐसा होता है तो उनके नॉमिनी को हम ये बेनिफिट देंगे। तो ये अभी हमें देखना होगा कि किन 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 कंपनियों का ये अपडेट्स हैं कि ये लोग ये वाली कमीशन की शुरुआत करें, जिसको हम हेरिडिटी कमीशन बोलते हैं। अगर ऐसा कोई अपडेट आएगा तो उन कंपनी का लिस्ट भी मैं साझा कर दूंगा अपने कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से या कोई वीडियो के माध्यम से, ताकि आपको भी जानकारी मिल जाए कि अगर आप उन कंपनियों में भी जुड़े हैं तो आप अपने आप को अपडेट कर लेंगे, अपने नॉमिनेशन को चेक कर लेंगे। दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन यही तक थी और इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोग का धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक जरूर करें दोस्तों और इस इन्फॉर्मेशन को अपने इंश्योरेंस भाइयों में जरूर फॉरवर्ड करें ताकि उनको भी ये जानकारी अपडेट हो सके। तो दोस्तों अगर आपके दिमाग में भी कोई टॉपिक है जिस पर आप चाहते हैं वीडियो, तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें ताकि मैं उसके ऊपर वीडियो तैयार करके आप लोगों के सामने ला सकूं। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए और अपना कीमती वक्त देने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे किसी अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।